Hello friends, welcome to simple electronics. Friends, ये हाथ में जो है ये दोनों Bluetooth किट है, मगर इसका मॉडल और लुकिंग भी थोड़ा अलग है, मगर देखने में वो बिल्कुल एक ही लगता है। गौर से देखोगे तो इसका दोनों का IC जो है उसका नंबर अलग है और इसका फंक्शन भी थोड़ा सा अलग है। तो इसके पहले जो वीडियो बनाए थे तो उसमें ये वाला जो बोर्ड है इसको मॉडिफाई करके दिखाए थे कैसे पेन ड्राइव से Bluetooth को स्विच किया जाता है और एक एलईडी को यहाँ पे लगा के दिखाए थे कैसे ये ब्लिंक करते हैं म्यूजिक के साथ। तो दोस्तों आज के वीडियो में बताएंगे आपको ये वाला जो बोर्ड है इसको मॉडिफाई करके इसमें एक फंक्शन है बहुत ही आ, कमाल का फंक्शन, वो है आप इसमें MIC लगा सकते हो। जब हम मोबाइल से कॉल करते हैं तो Bluetooth से इन नेचुरल क्या होता है, हम कॉल नहीं कर सकते हैं, फ़ोन का जो MIC होता है उसी को काम पे लगाया जाता है। मगर आज के वीडियो में दोस्तों इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करेंगे। यूट्यूब में इस तरह के वीडियो आपको फर्स्ट टाइम मिल जा रहा है देखने के लिए। दोस्तों लोकल मार्केट में ये Bluetooth किट आपको पचास रुपये में बहुत आसानी से मिल जाएगा, मगर इसको हमने ऑनलाइन से लिए हैं। यहाँ पे देख सकते हो ये अमेजोन ऑनलाइन से लिए है। इसका जो बाइंग लिंक है हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। इसका कुछ कॉमन पिन है जो मैं अभी बताने जा रहा हूँ। पीछे देख सकते हो यहाँ पे फाइव वोल्ट पॉजिटिव है, ये ग्राउंड है और ये लेफ्ट चैनल आउट और राइट चैनल आउट। और बाकी दोस्तों अगर आप पेन ड्राइव को चलाना चाहते हो तो डेटा प्लस डेटा माइनस का पॉइंट यहाँ पे है। सामने से देखते हैं तो यहाँ पे वही पिन यहाँ से भी आप झाल सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों पहले इसको कनेक्शन करते हैं और आपको बताते हैं इसका जो MIC का जो पिन है वो कहाँ पे होगा। और लाल वाला जो है पॉजिटिव सप्लाई फाइव वोल्ट देंगे, ब्लू में ग्राउंड देंगे। टेस्टिंग करेंगे इसलिए ऑडियो आउट एक ही पिन से ले रहे हैं यहाँ पे, और ये जा रहा है सीधा एम्पलीफायर में। अभी दोस्तों यहाँ पे टी डी एफ बीस तीस जो IC है वो एम्पलीफायर को यूज़ करेंगे ऑडियो आउट के लिए। यहाँ से बारह वोल्ट आ रहा है और बारह वोल्ट से फाइव वोल्ट करने के लिए यहाँ पे हमने अठहत्तर पाँच एक IC के यूज़ किए हैं। और यहाँ से जो आउटपुट है वो करंट को फिल्टर करने के लिए दो सौ बीस एम एफ डी पच्चीस वोल्ट वाला कैपेसिटर दे दिए हैं। तो दोस्तों यहाँ पे ये जो Bluetooth किट है इसका जो पॉजिटिव नेगेटिव वाला वायर है यहाँ पे कनेक्ट करेंगे और जो फाइव वोल्ट आउटपुट हो रहा है उसको यहाँ पे लगा दे रहा है। ये जो किट है इसमें पावर दे दी है। अभी मोबाइल का Bluetooth ऑन करेंगे तो मोबाइल का Bluetooth ऑन कर लेते हैं। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे eight three dot zero B T बोल के आ रहा है, तो इसको हमने ऑन कर लिया है। तो यहाँ पे ये पी आर करने के लिए बोल रहे हैं, हम इसको ऑन कर देते हैं। तो दोस्तों आवाज़ आप सुन सकते हो, ये मतलब कि ये कनेक्टेड हो गया है और यहाँ पे निशान भी आ रहा है, देख सकते हो यहाँ पे निशान भी आ रहा है। कोई भी गाना चला के आप लोगों को दिखा देते हैं। दोस्तों गाना कैसे बज रहा है वो तो हो गया। अभी आप लोगों को जो इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाएंगे इसको हम थोड़ा सा पीछे कर लेते हैं। जो इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाएंगे, जैसे कि हम क्या कर रहे हैं, मेरे पास जो दूसरा फ़ोन है इस फ़ोन में कॉल करेंगे इस नंबर से।
तो इस कॉल को हम रिसीव कर लेते हैं। ये वाला जो किट है, इसका जो कॉलिंग वाला जो स्पीकर है, इसका काम नहीं करेगा, क्योंकि ये वाला किट ही कुछ ऐसा है। ये बहुत ही अच्छा किट है, अगर आप चाहो तो इसे मॉडिफाई कर सकते हो। अभी मॉडिफाई कैसे करना पड़ेगा वो आप लोगों को हम दिखा दे रहे हैं। तो इस फोन को थोड़ा सा साइड में रखते हैं और वॉल्यूम मतलब कि ये जो लाउड में जो आ रहा है इसको हम ऑन कर लेते हैं। तो अभी लाउड को हमने ऑन कर लिए और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है जिसको अभी हम दिखाने जा रहे हैं आप लोगों को। तो ये तार लिया आपको और यहाँ पे एक ऑडियो का पिन है, जैसे हम यहाँ पे इसको टच करेंगे, ये वाला जो स्पीकर है इसको हम बिल्कुल म्यूट कर दिए। और देखिए जब इसका जो इस IC का दो नंबर जो पिन है इस साइड से, उसमें MIC का ऑप्शन आता है। तो इसको जैसे हम टच कर रहे हैं, देखें देखिए यहाँ पे एक साउंड आ रहा है, ये अभी लाउड में है, ठीक है। इसको म्यूट कर दिए और ये लाउड में है। जैसे हम इसको टच कर रहे हैं, ये देखिए इसका जो सेकेंड वाला जो पिन है ये, तो ये वाला जो दो, दो नंबर पर जो पिन है इसमें हम MIC लगाएंगे। MIC कौन सा होगा वो भी आप लोगों को दिखा देते हैं। ये वाला जो MIC है इसको यहाँ पे लगाएंगे। दोस्तों इसको हमने डायरेक्ट कनेक्ट करके देख चुके हैं, इसका आवाज़ का क्वालिटी ठीक से नहीं आता है, तो इसके लिए थोड़ा सा एक प्री एम्पलीफायर बनाना पड़ेगा इस MIC कंडेंसर के लिए, ठीक है। तो वो भी बहुत ही आसान है, आप लोगों को वीडियो में दिखा दे रहा है। दोस्तों MIC प्री एम्पलीफायर के लिए एक थ्री नाइन जीरो फोर ट्रांजिस्टर लेंगे, जिसका एमिटर का पिन ग्राउंड में कनेक्टेड होगा, यानी कि माइनस वोल्ट के साथ, और जो कलेक्टर पिन है इस पे पॉजिटिव वोल्ट देंगे टेन के रेजिस्टेंस के साथ। ट्रांजिस्टर को ऑन करने के लिए बायसिंग वोल्टेज देना पड़ेगा, इसलिए हंड्रेड के रेजिस्टेंस देके कलेक्टर के साथ जोड़ देंगे। यहाँ पे पॉइंट वन माइक्रोफैरेड एक कैपेसिटर देंगे। MIC कंडेंसर में टेन के रेजिस्टेंस से पावर देंगे। और ये हमारा MIC कंडेंसर है जिसका दूसरा पिन ग्राउंड के साथ कनेक्टेड होगा और यहाँ से जो आउटपुट होगा इसको यहाँ पे दे देंगे। जैसे ट्रांजिस्टर का बेस में आ जाएगा तो यहाँ से ये थोड़ा एम्पलीफाई हो जाएगा और यहाँ से हम आउटपुट लेंगे। और यहाँ पर भी एक पॉइंट वन माइक्रोफैरेड कैपेसिटर से आउटपुट, और ये जो आउट हो रहा है और ये जो किट है इसका ये इस साइड से दो नंबर जो पिन है उस पर इनपुट दे देंगे, तो आपका MIC जो वो काम करना चालू हो जाएगा। अभी दोस्तों इस ब्रेडबोर्ड के अंदर ये जो सर्किट है इसको पहले डिज़ाइन कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो MIC का प्री एम्पलीफायर सर्किट दिखाया था उसको इस ब्रेडबोर्ड के अंदर हमने आ, तैयार कर लिया है। ये बहुत ही अच्छी तरह काम कर रहा है। एक बार आपको पावर ऑन करके भी चेक करवा देता हूँ।
देखिए दोस्तों, इसका साउंड थोड़ा अगर कम करते हैं तो ये देखिए, मैं यहाँ से अगर बताता हूँ कुछ, हेलो हेलो, तो ये बहुत ही अच्छा काम कर रहा है दोस्तों। अभी ये वाला जो किट है इसको हम यहाँ पे लगाएंगे। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो हमने इस सर्किट को पूरा कंप्लीट कर चुके हैं। Bluetooth किट को हम यहाँ पे फिक्स्ड कर दिए ताकि ये यहाँ पे जो हमने वायर लगाया है ये थोड़ा सा हल्का सा यहाँ पे हिल हुल जाने पे टूट ना जाए, इसलिए हम इसको फिक्स्ड कर दिए इसके ऊपर। और यहाँ पे MIC है और ये प्री एम्पलीफायर एम्पलीफाई होके फिर यहाँ पे इस पे जो पॉइंट है ये वायर हमने ये जो पीएफ से जो आउटपुट हो रहा है 104 पीएफ जैसे हमने सर्किट डायग्राम दिखाए थे वहाँ से यहाँ से ले लिए और बोर्ड के पीछे से जाके यहाँ से जाके ये पे दो नंबर पिन जो पहले बताया था वहाँ पे हमने यहाँ पे इसको जोड़ दिया है, ठीक है। अभी इसको कनेक्शन करके आपको इसको टेस्ट करके भी दिखाएंगे। माइनस वोल्ट यहाँ पे लगेगा और ये पॉजिटिव वोल्ट के लिए मतलब कि फाइव वोल्ट प्लस के लिए इसको भी लगा दिए हैं। और दोस्तों ऑडियो आउट जैसे हमने पहले बताया थे आपको, ये मेरा ऑडियो आउट है, ये वॉल्यूम की तरफ जा रहा है, ये एक रेजिस्टेंस हो गया और ये एम्पलीफायर जो पहले दिखाए थे। और ये पे ऑडियो बोर्ड का किसी भी एक पॉइंट है, लेफ्ट या राइट, कोई भी एक पॉइंट को लेने से ही हो जाएगा। टेस्टिंग करने के लिए दिखा रहा हूँ। तो इसको हम यहाँ पे झाल दे रहे हैं। अभी दोस्तों पावर को ऑन करेंगे। अभी जो कॉलिंग वाला फीचर है उसे दिखाने वाले थे आप लोगों को, इसलिए अभी कॉल करते हैं इस नंबर पे। इसमें एक सिम लगा हुआ है, उसमें कॉल कर रहे हैं अभी। अभी दोस्तों इसमें कॉल आ रहा है तो कॉल को रिसीव किया हमने, ये देखिए। तो अभी दोस्तों फ़ोन का जो लाउड स्पीकर इसको ऑन कर देते हैं। इसको अभी हम ऑन कर दिए, देख सकते हो ये ऑन है, ठीक है। ये देखो फ़ोन के स्पीकर ऑन है और अभी जो आवाज़ आ रहा है ये स्पीकर से आ रहा है, ये वाला। तो ये अभी यहाँ से सुनाई दे रहा है, हेलो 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 हेलो। तो ये एक बहुत ही अच्छा फीचर है। तो दोस्तों देख सकते हो किस तरह से हमने इसको मॉडिफाई किया है। अगर आपको लगे कोई Bluetooth में इस तरह का ऑप्शन आ रहा है, ऊपर में हेडफोन जैसा आ रहा है, और या तो फिर आप बात कर रहे हो Bluetooth किट से और आपके स्पीकर का आवाज़ सुनाई नहीं दे रहा है, तो समझ लेना कि इसके अंदर ऑडियो का इनपुट और ऑप्शन मिलेगा। और मगर दोस्तों इसमें डायरेक्ट अगर MIC को लगाते हैं तो ये ठीक से सुनाई नहीं देता है, कुछ नॉइज़ आता है। तो एक छोटा सा एम्पलीफायर बना के आप अगर इसके साथ कनेक्ट करते हो बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। दोस्तों इसको गाड़ी में अगर यूज़ करते हो, गाड़ी में कैसे यूज़ किया जाता है इसको, इसके बारे में एक वीडियो बनाएंगे। अगर आप इसको लेना चाहते हो तो ये एक निशान देख के ले लीजिएगा, क्रिस्टल लगा होता है, इसका ऑपोजिट साइड में देखिएगा कि इस तरह का एक पॉइंट है, ये ये वाला एक कैपेसिटर लगा हुआ है ये सामने का, ये निशान देख के लीजिएगा। इसी वाला ये वाला बोर्ड में इस ये वाला ऑप्शन है, MIC वाला ऑप्शन है, इस बोर्ड में MIC वाला ऑप्शन नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो Like Share कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर नए हैं simple Electronics में तो दोस्तों जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आपको कौन सा टाइप का वीडियो पसंद है वो कमेंट करके बता सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले नए वीडियो में।